Om Shanti. My India healthy India के अंतर्गत स्वास्थ्य परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का स्वागत है और हमारे साथ हैं इस प्रोग्राम में फिर से डॉक्टर पुष्पा पांडे जी। आप स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं, आपका भी बहुत स्वागत है।
नमस्कार, ओम शांति।
ओम शांति। आज का जो हमारा विषय है मेंसेस, या जिसको हम कहेंगे नियमित पीरियड्स, इसके बारे में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। ये जो परेशानी है हर महिला को या फिर हर दूसरी महिलाओं को इस परेशानी से गुजरना पड़ता है और विशेष इसकी वजह ये होती है कि महिलाएं झिझक के कारण अपनी ये परिस्थिति या समस्या डॉक्टर को या किसी और को खुलकर नहीं बता पाती हैं और इस समस्या को वो नज़र नज़रअंदाज कर देती है और इसको नज़रअंदाज करना एक बहुत ही गंभीर रूप से प्रभावित कर सकता है। तो आज हम जानेंगे कि ये मेंसेस प्रॉब्लम है क्या, इसके कारण क्या हैं, इसके लक्षण क्या हैं और बहुत ज़रूरी है इसके बारे में जानना कि इसके लिए जागरूकता क्या है। तो हम जानेंगे डॉक्टर पुष्पा पांडे जी से। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, सबसे पहला हमारा सवाल कि ये नॉर्मल मेंसेस होते क्या हैं और कब से शुरू होते हैं?
नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल ये हर महिला को होता है।
जी,
मेंसेस तो सबको होता है, और नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होता है ये सबको मालूम भी होना चाहिए, क्योंकि अगर उसमें कुछ ज़्यादा एबनॉर्मलिटी होती है तो डॉक्टर के पास ज़रूर सलाह लेना चाहिए।
सबको ही होता है जी। जी,
तो नॉर्मल मेंसेस की एक साइकिल होती है जो 28 डेज़ की नॉर्मल रहती है, एवरेज है 28 डेज़, 26 दिन से हो सकती है 35 दिन तक, यहाँ तक अगर होती है तो ये नॉर्मल होता है।
28 डेज। ये नॉर्मल है।
और जो फ्लो है अगर 7 दिन तक है तो 7 दिन तक एवरेज माना जाता है।
हम्म।
और इसके अलावा अगर कुछ दूसरी, अगर उसके 26 दिन के बहुत पहले है तो फिर वो एबनॉर्मल होगा, या 35 दिन के बाद होता है, एक महीने दो महीने, तो फिर एबनॉर्मलिटी के अंतर्गत आता है।
हम्म। जी, माना 26 दिन से जो 35 डेज तक है तो वो नॉर्मल पीरियड्स है।
तो ये नॉर्मल होता है। हाँ, ये लगभग लगभग नॉर्मल एवरेज 28 दिन का कहलाता है।
जी जी। आ, तो किस उम्र में मेंसेस शुरू होते हैं, स्टार्ट होते हैं?
ये शुरुआत होती है लगभग,
हम्म हम्म हम्म
पहले ये 13 साल की थी और आजकल ये उम्र कम हो गई है, तो ये 11 साल लगभग हो गई है, 11 12 13, तो ये 3-4 साल अगर 16 साल तक होती है मतलब 14 से 16 साल तक अगर है, 11 से 14 से 16 काफ़ी लंबा इस समय तक होता है तो नॉर्मल माना जाता है।
हम्म कम हो गई। किस वजह से कम हो गई? जो हम्म हम्म। जी जी।
ऐसा नहीं है कि फिक्स ही है कि इसमें 13 में होना चाहिए कि 11 में होना चाहिए कि 12 में होना चाहिए, ऐसा कोई फिक्स नहीं है।
जी जी। फिक्स नहीं है, जी। जी।
16 साल तक अगर होता है तो वो नॉर्मल माना जाता है, क्योंकि कई ऐसे मदर लेके आ जाते हैं अपने बच्चों को, लेके आ जाते हैं कि इसको मेंसेस स्टार्ट नहीं हुआ है।
जी। जी। जी जी।
तो इसका कई कारण होता है कि स्टार्ट नहीं होता। अगर मान लीजिए अंडर न्यूट्रिशन है, दुबली पतली है, और या फिर माँ को let start हुआ है, कई माँ लोगों को ही सत्रह साल में स्टार्ट होता है।
जी। जी जी। हम्म हम्म।
तो एक तो हमारे पास आई थी, वो बहुत घबरा रही थी, सत्रह साल की वो हो गई थी।
अच्छा।
तो फिर हमने उससे पूछा कि भाई तुम्हारा कब स्टार्ट हुआ, तो बोले हमारा सत्रह साल में हुआ।
हम्म हम्म।
तो फिर हमने कहा क्यों चिंता करते हो और इसको डाइट अच्छी थी, और सचमुच डाइट वगैरह अच्छी थी तो उसको स्टार्ट हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई।
हम्म।
तो ये नॉर्मल होता है, उसमें कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन उसके बाद भी अगर नहीं होता है तो फिर थोड़ा सा प्रॉब्लम हो, सचेत रहना जरूरी, फिर डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए।
जी। सचेत रहना ज़रूरी। अच्छा, और अगर पहले होता है 12-13 वर्ष के बहुत पहले हो रहा है?
ग्यारह साल तो हो ही रहा है, ग्यारह साल के और बहुत पहले नहीं होना चाहिए।
जी। अच्छा।
जैसे कि मान लीजिए आठ साल में इसमें चालू हो गया तो इसको प्रिकॉशियस प्यूबर्टी ही बोला जाता है।
जी।
मतलब कि कुछ ग्लैंड्स या हार्मोन्स में कुछ डिफेक्ट हो गया है जिससे कि इसमें प्रॉब्लम आ रही है, सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर पहले डेवलप हो गए हैं, तो फिर वो डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए उसमें।
अच्छा। आ, अनियमित पीरियड्स जिसको हम कहेंगे, उसका कारण क्या होता है?
हम्म। हाँ, अनियमित पीरियड है क्या पहले तो हम ये भी समझें, फिर उसका कारण हम समझेंगे।
जी। जी।
तो अनियमित जो पीरियड होते हैं वो विभिन्न प्रकार के होते हैं, है ना।
जी।
तो पहला जो होता है कि ऑर्गन में डिफरेंट जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में जो डिस्टरबेंस होते हैं, तो वो कभी-कभी ब्लीडिंग के रूप में, इर्रेगुलर ब्लीडिंग के रूप में पता पड़ता है।
जी।
तो पहला अगर मान लीजिए कम है, बहुत कम है, एक दिन हो रहा है या दो दिन हो रहा है लगभग, है ना, और पैड्स चेंज ही नहीं करने पड़ रहे हैं, सुबह से शाम तक सिर्फ एक पैड है, तो फिर वो कम कहलाता है, ओलिगोमेनोरिया कहलाता है, बहुत ही कम है वो, है ना।
हम्म। कम है। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी।
और अगर सात दिन है, सात दिन में बहुत ज़्यादा है, इवन सिर्फ क्लॉट्स ही, कई ऐसे कंप्लेन करते हैं कि सिर्फ हम, हाँ ज़्यादा है तो, तो बहुत ही ज़्यादा समस्या है, क्लॉट पास करते हैं।
माना वो भी एक बहुत बड़ी समस्या है, ज़्यादा है तो। हम्म। जी।
जब क्लॉट पास, क्लॉट पास करने का अर्थ ही होता है कि वो ब्लीडिंग ज़्यादा है, जो आरबीसीज जो कहते हैं ना रक्त कोशिकाएं हैं, वो आपस में इकट्ठी इतनी ज़्यादा होती हैं, वो इकट्ठी हो जाती हैं, मतलब बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है और ऐसे लोगों को बहुत कमजोरी लगती है।
जी। हम्म। हम्म हम्म। जी।
और उसमें पैड्स भी उसको बहुत ज़्यादा, अगर तीन चार बार से ज़्यादा चेंज करना पड़ता है, पूरा फुल सोकेज हो जाता है, तो वो बहुत ज़्यादा मेनोरेजिया कहलाता है, ब्लीडिंग कहलाता है।
कमजोरी लगती तो उसमें क्या करना चाहिए विशेष?
कमजोरी लगती पहले तो डॉक्टर को ही दिखाना चाहिए कि हमको ब्लीडिंग हो क्या रही है, हाँ?
डॉक्टर को दिखाना चाहिए। जी, उसकी सलाह लेना ज़रूरी है।
क्यों ज़्यादा हो रही, पहले सलाह लेना ज़रूरी है। और जो तीसरे प्रकार का जो होता है ये जो ओवरी के डिफेक्ट के कारण होता है, जैसे हमने बताया अंडाशय में, तो उसके कारण जल्दी जल्दी आने लगता है। अगर एक महीने में दो बार आ रहा है तो फिर वो, वो भी एक खराबी कहलाती है।
हम्म। हम्म। जी।
और अगर दो साइकिल 28-28 दिन की है, उसके बीच में मान लो स्पॉटिंग आ रही है, हाँ, थोड़ा सा बीच में दर्द हो रहा, दर्द के बाद फिर हो रहा है, तो एक तो ओव्यूलेशन के समय थोड़ा सा नॉर्मल स्पॉट हो सकता है, लेकिन अगर और ज़्यादा है तो भी बहुत ज़्यादा खतरनाक है।
हम्म हम्म। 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 जी।
हम्म, ये हो सकता है कि कुछ कैंसर का भी कभी-कभी कारण ऐसा हो जाता है।
खतरनाक है, जैसे महिलाएं घरेलू उपचार करने लगती हैं, तो घरेलू उपचार नहीं करना चाहिए, डॉक्टर के पास सलाह लेना चाहिए।
हाँ। हाँ, घरेलू उपचार तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए। और कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे पीसीओएस, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, उसमें क्या होता है कि एक दो महीने तक नहीं होगा और उसके बाद जब होगा तो कंट्रोल ही नहीं होगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
बिल्कुल लगातार एक महीने दो महीने, और जब तक दवाई नहीं दो कंट्रोल ही नहीं होता है।
जी, तो ये खतरनाक है।
तो ये पीसीए, ये भी खतरनाक है, ये भी एबनॉर्मलिटी है।
जी।
तो इस तरह से जो 28 या जैसे बताए 26 से 35 दिन के अलावा जो भी इस तरह की एबनॉर्मलिटीज़ होती हैं, बहुत कम होना, बहुत ज़्यादा होना या समय से ना होना, हाँ, और बिना दवाई के ना रुकना, ये सब एबनॉर्मलिटीज़ कहलाती हैं, इरेगुलरिटीज़ कहलाती हैं।
हम्म। 26 दिन से 35 दिन तक जो होती है वो नॉर्मल है, और अगर उसमें ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है या बहुत कम आ रहा है या बहुत लेट लेट आ रहा है तो इसमें सचेत रहना बहुत ज़रूरी है और डॉक्टर को दिखाना भी ज़रूरी है।
हाँ। जी।
इसमें घरेलू उपचार नहीं करें, पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।
अब जैसे आपने कारण की बात कही है ना, तो कारण इसमें क्या होता है वो भी समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे दर्शकों को अगर मालूम रहेगा कारण है तो जल्दी ही वो डॉक्टर के पास जा सकते हैं।
जी। हम्म। जा सकते हैं।
तो किसी भी जगह का इन्फेक्शन, उसके कारण ब्लीडिंग हो सकती है।
हम्म।
जैसे वेजाइना जो कि गर्भाशय के नीचे का भाग है, अगर उसमें इन्फेक्शन होगा, यूजुअली क्या होता है, मेनोपॉज।
हम्म। हम्म। मेनोपॉज।
मेनोपॉज मतलब जब मेंसेस बंद हो जाता है, 45 साल के बाद की जो उम्र है, जब वो बंद हो जाता है तो उसके बाद कभी स्पॉटिंग होती है और वो स्पॉटिंग सेनाइल वेजिनाइटिस कहलाती है।
जो 45, हाँ। जी। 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 हम्म।
मतलब ये नॉर्मल होता है, उम्र के अनुसार होता है।
जी।
तो ये उम्र के कारण है, लेकिन इन्फेक्शन भी हो सकता है।
हम्म।
इन्फेक्शन के कारण जो वो सेल्स काफ़ी फ्राइबल हो जाती हैं और उसके कारण भी ब्लीडिंग होने लगती है।
हम्म।
अगर सर्विसाइटिस मतलब सर्विक्स का इन्फेक्शन हो गया, यूट्रस के अंदर एंडोमेट्रियल लेयर जो अंदर की लेयर होती है वो एंडोमेट्रियम कहलाती है।
हम्म। जी।
तो एंडोमेट्रियम का भी अगर इन्फेक्शन हो जाता है किसी भी कारण से, चाहे वो फॉरेन बॉडी डेली हो, जैसे कि कई लोगों को कॉपर्टी वगैरह भी डली रहती है।
जी। ये कॉपर टी ये क्या होता है?
ये कॉपर्टी जो होता है गर्भ निरोध कहलाता है, कंट्रासेप्टिव्स होते हैं।
जी। जी।
ये मैरिड लेडीज़ को बच्चों को ना होने के लिए ये डाला जाता है।
जी।
तो ये तो नॉर्मल होता है।
हम्म हम्म।
अगर मान लो कोई भूल गया हो, हाँ, कभी ऐसे तो दस साल में निकालना पड़ता है, बहुत भूल गया हो और उसके कारण इन्फेक्शन भी हो गया हो, तो फिर ऐसे एंडोमेट्रियम में भी इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसके कारण ब्लीडिंग हो सकती है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर जैसे ट्यूब्स, फेलोपियन ट्यूब्स की जब हम बात कर रहे थे, अगर उसमें इन्फेक्शन हो गया तो भी उसमें हो सकता है।
ट्यूब। हम्म।
और और भी जैसे गठाने हैं, ये तो इन्फेक्शन हो गया, फिर उसके बाद गठाने होती हैं, तो जैसे फाइब्रॉइड है, हाँ, फाइब्रॉइड के कारण भी हो सकता है।
हम्म। हम्म हम्म।
पॉलिप होता है, पॉलिप मतलब कि जो बच्चेदानी का जो कैविटी होती है उसमें वो छोटी सी भी गठान होगी तो बार बार वो ब्लीड करता है, तो उसके कारण भी हो सकता है।
हम्म। जी।
और सबसे ज़्यादा जो कारण है वो कैंसर।
कैंसर है,
कैंसर में भी स्पॉटिंग भर अगर हुई तो वो भी एक खतरनाक होता है।
खतरनाक हो सकता है। ये तो हुई पुष्पन कुछ कारणों की बातें। मोटापा भी इसकी वजह है।
हाँ, मोटापा तो इसका एक वजह है ही, जैसे जिसे कोई कहते हैं पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम,
हम्म। जी।
उसका एक बहुत बड़ा कारण मोटापा है और मोटापे का कारण सीडेंटरी लाइफस्टाइल है।
हम्म। जी।
तो जब मोटापा होता है तो हमारे जो फीमेल हार्मोन्स होते हैं वो फैट में, वो टेस्टोस्टेरोन में चेंज होने लगते हैं।
हम्म हम्म।
टेस्टोस्टेरोन में चेंज होने के कारण
हम्म हम्म।
उनमें मेंसेस कम हो जाता है, क्योंकि मेल्स को, पुरुषों को मेंसेस तो होता नहीं है।
होता नहीं है।
तो जो टेस्टोस्टेरोन के कारण जो पुरुषों में जो चेंजेस आते हैं वो महिलाओं में आने लगते हैं, तो ये मेंसेस कम हो जाता है।
हम्म। जी जी। जैसे महिलाएं कहती हैं कि पीरियड्स नहीं आते इसलिए हमारा मोटापा बढ़ गया, ये रॉन्ग है।
ये गलत है, ये गलत है।
जी जी।
आप मोटे हो इसलिए आपको नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं है कि नहीं है तो आपका ब्लड अंदर फैट में जमा हो जा रहा है।
इसलिए पीरियड्स नहीं आते। जी जी।
बहुत सारी महिलाएं यही कंप्लेन करके यही समझती हैं हमारे साथ।
यही समझती हैं। जी। जी। आ, ये तो ही मोटापा की बातें, इसमें कुछ स्ट्रेस भी कारण है क्या?
हाँ, स्ट्रेस तो एक कारण है ही।
जी।
स्ट्रेस क्योंकि जो रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम होता है उसका जो कंट्रोल होता है वो hypothalamo pituitary adrenal ovarian axis होता है, उससे कंट्रोल होता है।
जी। हम्म हम्म। इसका थोड़ा जी, थोड़ा विस्तार ठीक से समझाएंगे क्या जो आपने बताया अभी?
क्योंकि जैसे अब यूट्रस होता है और ओवरीज होती हैं, तो ओवरीज अंडाशय में हार्मोन रिलीज होता है जिसको हम ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन कहते हैं।
जी। जी। हम्म हम्म।
तो ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन ओवरी का कंट्रोल ब्रेन से होता है, मस्तिष्क से होता है।
जी।
और यहाँ पर हाइपोथैलेमस नाम का भाग रहता है, दोनों आईब्रोज के बीच में यहाँ पर उसकी सरफेस मार्किंग कही जाती है।
जी।
यहाँ पर अगर हम कहें तो यहाँ पर हाइपोथैलेमस रहता है और वो ही इमोशंस को कंट्रोल करता है।
हम्म। हम्म हम्म। जी जी।
तो यहीं पर स्ट्रेस होता है।
हाँ जी।
तो अगर स्ट्रेस हुआ तो सारी की सारी जो एक्सिस होती है जो कंट्रोल करती है उस हार्मोन को, वो डिस्टर्ब हो जाती है।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
जब वो डिस्टर्ब होगी तो ईस्ट्रोजन हार्मोन भी डिस्टर्ब होंगे, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन भी डिस्टर्ब होगा और menstrual cycle of course disturb हो ही जाएगी।
हम्म। जी।
और एक सबसे बड़ा जो मेंसेस के साथ जो रिलेटेड होता है वो एक दर्द बहुत ज़्यादा होता है।
दर्द होता है।
तो दर्द जो होता है जिसको हम डिसमेनोरिया कहते हैं,
हम्म।
और ये दर्द मेंसेस के समय तो होता ही है, कभी-कभी ये दर्द बाद तक कंटिन्यू करता है,
इतना दर्द होता है कि बहनें सहन नहीं कर पाती हैं कई महिलाएं।
बाद तक कंटिन्यू करता है और आजकल ये बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है।
जी। हम्म।
तो ये जो डिसमेनोरिया होता है ये दो तरह का होता है।
ये डिसमेनोरिया क्या कहलाता है?
हाँ, डिसमेनोरिया बहुत ही अच्छा क्वेश्चन।
जी।
तो डिसमेनोरिया अर्थात होता है कि पेन ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन।
जी।
जैसे तो पेन किसी भी कारण पेट में हो सकता है, है ना, अपेंडिक्स का दर्द होगा तो भी उसमें दर्द होगा, है ना।
हम्म हम्म। हम्म। दर्द होगा,
और अगर जीआईटी का दर्द है, कोलोन का दर्द है, अगर आपको उसमें इन्फेक्शन हो गया तो भी दर्द है।
जी। जी जी। हम्म।
लेकिन जब मेंसेस के समय जो दर्द होता है उसका स्पेशल नाम है, उसको डिसमेनोरिया कहते हैं।
जी।
तो डिसमेनोरिया दो तरह का होता है, एक कहलाता है प्राइमरी डिसमेनोरिया और एक होता है सेकेंडरी डिसमेनोरिया।
जी जी। जी।
प्राइमरी डिसमेनोरिया और सेकेंडरी डिसमेनोरिया में अंतर ये होता है कि प्राइमरी डिसमेनोरिया यूजुअली फिजियोलॉजिकल होता है और ये थोड़ा बहुत सबको होता है, और बल्कि ये एक पॉजिटिव है कि आपके अंदर अंडे बन रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
ओवुलेटरी साइकिल जो होती है उसमें दर्द थोड़ा होता है।
हम्म हम्म।
अगर दर्द नहीं होता है इसका मतलब कि आपकी ओवरीज ठीक से प्रॉपर काम नहीं कर रही है, इसको हम एन ओवुलेटरी साइकिल कह रहे हैं।
जी।
इसलिए थोड़ा जो डिसमेनोरिया होता है वो नॉर्मल होता है, लेकिन ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
जी जी।
और जो प्राइमरी डिसमेनोरिया है वो शुरुआत होती है उसकी, जैसे जब आने वाला होता है मेंसेस उसके जस्ट पहले शुरुआत होती है, थोड़ा होता है, पहले दिन रहेगा और दूसरे दिन उसके बाद ख़त्म हो जाएगा।
ज़्यादा नहीं। थोड़ा थोड़ा दर्द शुरू होता है। जी। खत्म हो जाएगा।
हाँ, तो उसमें एनाल्जेसिक ले सकते हैं थोड़ा बहुत, अगर आपको सहन नहीं हो पा रहा है। उसके साथ थोड़ा वॉमिटिंग सेंसेशन भी हो सकता है, थोड़ा भी घबराहट हो सकती है, ऐसा हो सकता है।
जी।
लेकिन प्राइमरी डिसमेनोरिया भी अलग-अलग जो एज वाले होते हैं ना, वो अलग-अलग फील करते हैं, सबकी कैपेसिटी होती है डिफरेंट होती है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। अलग। जी।
अधिकतर देखा गया है जिसकी मदर को था या सिंगल चाइल्ड होता है, तो जो सिंगल चाइल्ड होता है उसको डिसमेनोरिया ज़्यादा होता है, क्योंकि फीलिंग होती है ना अपनी अपनी, हाँ, अपनी अपनी कैपेसिटी होती है, तो कोई ज़्यादा दर्द को भी सहन कर लेता है, कोई थोड़े से दर्द को बहुत तकलीफ में बता बड़ा बना लेता है।
जी। हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म। बड़ा बना लेता है। जी जी।
तो ऐसे तो समझ में नहीं आता है।
हम्म हम्म।
लेकिन अगर आपको ज़्यादा दर्द है तो थोड़ा बहुत दवाई लेने में कोई नुकसान नहीं, एक दो ज़्यादा नहीं लेना चाहिए।
हम्म।
ज़्यादा ले पेन किलर थोड़ा ले सकते हैं, हाँ, ज़्यादा नहीं लेना चाहिए।
दवाई ले सकते हैं, पेन किलर वगैरह थोड़ा ले सकते हैं, डॉक्टर की सलाह से लेना चाहिए।
हाँ, एक बार आप डॉक्टर को बता दो, फिर डॉक्टर कहता है अगर कि आप ये एक टैबलेट ले सकते हो एक आध, उसमें कोई नुकसान नहीं है, तो ले सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन हमेशा वो दर्द की दवाई नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हो सकता है वो दर्द आपका और किसी के कारण से हो और आप अपने खुद के डॉक्टर बन गए, इसलिए बताना बहुत बिल्कुल नहीं बनना चाहिए, बताना ही चाहिए।
हाँ। जी, खुद का डॉक्टर तो बिल्कुल भी नहीं बनना चाहिए। हाँ। हम्म हम्म।
और एक जो दूसरा दर्द होता है जिसको हम सेकेंडरी डिसमेनोरिया कहते हैं, और वो डिसमेनोरिया जो होता है वो पैथोलॉजिकल कॉज से होता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो एक कंडीशन होती है, इसको कहते हैं एंडोमेट्रियोसिस।
एंडोमेट्रोसिस, इसका अर्थ क्या होता है?
मेट्रियोसिस, एंडोमेट्रियोसिस ये समझना बहुत ज़रूरी है कि एंडोमेट्रियोसिस वास्तव में क्या होता है।
हम्म।
जैसे जो यूट्रस ये है, है ना, इसकी जो अंदर की लाइन कहलाती है वो कहलाती है एंडोमेट्रियम।
जी। हम्म हम्म। हाँ जी।
तो हर मास जब मेंसेस होता है, ब्लीडिंग होती है, तो ये एंडोमेट्रियम ये बाहर वेजाइना से निकलकर बाहर जाता है, जो कि मेंसेस कहलाता है।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
ये नॉर्मल रेगुलर साइकिल की प्रक्रिया है।
जी।
अब यही एंडोमेट्रियम अगर बाहर ना जाकर या तो वेजाइना में ही उसके कुछ सेल्स आ जाएं, है ना, या फिर ये देखिए इसमें दिखाया गया है कि अगर मसल्स में जो यूट्रस की जो मांसपेशियां हैं उसमें ही चला जाए, या ओवरीज में चला जाए, या इससे बाहर पेट में चला जाए, यहाँ तक कि आंतों तक में चला जाता है।
हम्म। जी। जी जी। जी। हम्म हम्म। हम्म। जी। जी जी। जी। अच्छा, जो
जब वो आंतों में चला जाता है तो वहाँ पर जाकर वो फिक्स हो जाता है।
अच्छा।
जब फिक्स हो जाता है तो हर मास जब वैसे ही मेंसेस स्टार्ट होता है तो ये तो चूंकि एंडोमेट्रियम है तो इनके अंदर भी ब्लीडिंग होने लगती है।
जी जी। तो वो अच्छा।
इनके अंदर ब्लीडिंग होने लगती है तो सूजन आ जाती है, तो दर्द शुरू हो जाता है।
हम्म। अच्छा।
अगर ओवरी में मान लो हो गई तो ओवरी में जब ये जाता है तो इसको हम चॉकलेट सिस्ट ऑफ ओवरी कहते हैं।
जी।
जब of Ovary, chocolate cyst इसलिए कहते हैं क्योंकि कलर ऐसा होता है ना, अगर आप ब्लड को देखो जो ब्लड जम जाता है ना, हाँ ये ये अंडाशय है, तो इसका जो कलर है ये क्योंकि इसमें ब्लड भर जाता है, पूरा जम जाता है, तो ये पूरा एक सिस्ट जैसे बन जाता है, काफ़ी बड़ा हो जाता है, बहुत पेनफुल होता है।
Chocolate cyst ovary. अच्छा, चॉकलेट सिस्ट जी। ये जो ओवरी आपने बताई। जी जी। जी। जी जी जी। जी जी। जी।
और यहाँ तक कि धीरे धीरे ये यहाँ पर जब चिपकने लगते हैं, भाग चिपकने लगते हैं तो बहुत दर्द, मान लीजिए आंतों में चला गया और ये यूट्रस के पीछे वाले भाग में चला गया तो ये सब चिपक जाते हैं और इसमें बहुत तकलीफ होती है।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
यहाँ तक कि जैसे जैसे मेंसेस का फ्लो स्टार्ट होता है तो और ज़्यादा बढ़ जाता है, दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो ये बहुत तकलीफदायक होता है।
अच्छा।
और इसको
तो ऐसे में फिर क्या करना चाहिए दर्द जब बहुत बढ़ जाता है तो?
अब पहले तो खैर डॉक्टर को बताएं ही, तो अलग-अलग एज में होता है।
हम्म हम्म।
ये एडोलेसेंट या यंग एज से भी स्टार्ट होता है, मिडिल एज में भी हो जाता है और बाद में भी हो जाता है।
जी। जी, जी।
तो जो जब यंग एज में होता है तो उसमें कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि अपेंडिक्स का दर्द तो नहीं है। तो तो शुरू में हम इसको हार्मोनल ट्रीटमेंट ही देते हैं।
इसलिए। हम्म।
पहले तो एनाल्जेसिक देंगे, दर्द की दवाइयाँ देते हैं कि दर्द ठीक हो जाए, उससे नहीं ठीक होता है तो फिर हार्मोनल ट्रीटमेंट दिया जाता है।
हम्म, हम्म। जी।
ऐसा जिससे कि जो साइकिल, जैसे क्योंकि इसमें <clears throat> इसका जो कारण होता है,
हम्म।
यहाँ पर ओव्यूलेशन होता है, मतलब अंडे बनते हैं, है ना, तो उसके कारण सारा हार्मोन रिलीज होता है और बॉडी में चेंजेस आते हैं।
हम्म, हम्म।
तो हम कुछ ऐसी साइकिल्स देते हैं जो कि एनओव्यूलेटरी साइकिल कहलाती हैं।
जी।
यहाँ तक कि हम ऐसे कभी-कभी उन बच्चों बच्चियों को या किशोरी किशोरावस्था में भी बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो उसमें हम उनको लगातार ऐसे पिल्स देते हैं जिससे मेंसेस आए ही ना, क्योंकि मेंसेस आने से ही प्रॉब्लम होती है ना, प्रॉब्लम उससे ही होती है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो जब मेंसेस नहीं आता है तो जो एंडोमेट्रियम की जो सेल्स बतलाया ना, तो वो फिर सेलिंग नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर ब्लीडिंग नहीं होगी तो वहाँ पर ब्लीडिंग नहीं होती है।
जी, जी। जी।
तो हम उनको ऐसी दवाइयाँ देते हैं और दवाइयाँ देने के बाद भी जब धीरे-धीरे नहीं ठीक होता है और 35 के आसपास पहुँच जाती हैं, इवन लोगों को इतनी ज़्यादा तकलीफ होती है कि वो अपने रूटीन वर्क भी नहीं कर पाती हैं।
हम्म। जी।
उनको सीवियर बैकएक होगा, बहुत ज़्यादा पेन होता है, इवन कई लोग अच्छा नहीं लगेगा।
हम्म। किसी से बात करना भी अच्छा नहीं लगेगा। हम्म।
फिर चूंकि जब शरीर स्वस्थ नहीं है तो इरिटेशन भी बहुत होता है, बहुत ज़्यादा तकलीफें होने लगती हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आ जाता है उस समय, उस समय उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है।
जी। हम्म, स्ट्रेस बहुत आ जाता है। जी। जी।
तो फिर 35 के बाद अगर ओवरी जब तक है तब तक तो वो उसको एंडोमेट्रियम, हम एंडोमेट्रियोसिस को नहीं ठीक कर सकते हैं।
जी। हम्म।
फिर उसके लिए हम ऑपरेशन की सलाह देते हैं कि जब मेंसेस ठीक हो जाता है, <clears throat> menses नहीं होता है उसको, तो फिर ये सेकेंडरी डिसमेनोरिया भी अपने आप ठीक हो जाता है।
ठीक हो जाता है। आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे ये तो हुई बातें कुछ कारण। आ, जैसे हमारे भारत में एक जैसे कोई प्रोग्राम होता है, आध्यात्मिक प्रोग्राम, तो उस समय महिलाएं चाहती हैं कि पीरियड्स ना आए, तो उसको बंद करने के लिए, रोकने के लिए दवाइयाँ लेती हैं, तो क्या ठीक है? क्या ये भी एक कारण है मेंसेस के?
हाँ, आप ये कहो कि इरेगुलर इससे भी हो जाता है, क्योंकि जो समय था 28 दिन का, वो तो अब आप अगर ले रहे हो तो वो 40, अगर आप 10-12 दिन ले रहे हो तो फिर 40 दिन बाद आएगा, तो ये भी एक इरेगुलर कारण है।
हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म।
तो बहुत सारे ऐसे मरीज हमारे पास आते हैं और वो पिल्स लेते रहते हैं, ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स कहलाते हैं।
हम्म। जी, जी। जी।
तो उनको ये पता नहीं रहता है कि हम लें कैसे।
जी।
तो जैसे अब कुछ काम आया तो वो भूल गए, वैसे तो वो रोज़ लेना चाहिए, लेकिन वो रोज़ नहीं लेते हैं, कभी भूल जाते हैं और भूल जाने के बाद उनको फिर ब्लीडिंग होती है।
हम्म, हम्म। जी। जी, जी।
तो पहले तो जब हमारे पास आते हैं तो बतलाते नहीं हैं, कहते हैं हमको डॉक्टर बहुत ज़्यादा इरेगुलर हो रहा है, कभी भी हो जाता है, पाँच दिन में हो जाता है, छः दिन में हो जाता है।
हम्म, हम्म।
तो हम हमेशा हिस्ट्री पूछते हैं कि आप कोई टैबलेट तो नहीं ले रहे हो?
जी।
तो वो बतलाते हैं कि हाँ हम तो टैबलेट ले रहे थे, लेकिन डॉक्टर टैबलेट से क्या हुआ? हाँ, तो उनको ये भी जानकारी नहीं रहती है।
हम्म।
तो ये दर्शकों को ये जानकारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आप ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स ले रहे हो या हार्मोन्स ले रहे हो और अगर आप बीच में छोड़ोगे तो 48 घंटे के अंदर उसमें ब्लीडिंग होगी ही।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो दवाई के कारण है, वो कोई बीमारी के कारण नहीं है।
जी। जी।
अगर आप वो दवाई रेगुलर लेते हो तो वो ब्लीडिंग नहीं होती।
जी।
तो जैसे आपने कहा कि ये कई महिलाएं उसके लिए लेती हैं तो ले सकती हैं, उसमें कोई नुकसान नहीं है, वो ले सकती हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से लेना चाहिए, बिना सलाह के कभी लेना चाहिए।
जी। कभी-कभी लेना चाहिए। जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे आपने बताया मेंसेस के बारे में, तो जैसे अनियमित जो पीरियड्स आते हैं तो उससे क्या दूसरी बीमारियों के आने के चांस और भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं क्या?
हाँ, अनियमित जो मेंस्ट्रुएशन है उसके तो एक तो कारण ही डिफरेंट है, है ना?
जी। हम्म। जी, जी।
जैसे कि हमने सुना कि इन्फेक्शन और ये सब, तो इर्रेगुलर जो पीरियड होता है उसके कारण फ्यूचर में ये बीमारियां, एक तो इंडिकेशन है इसका कि इर्रेगुलर पीरियड हो रहा है तो आपको ये ये प्रॉब्लम हो रही है, और अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो ये बीमारी अंदर ही अंदर बढ़ रही है।
जी, जी। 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 नहीं दिया।
और कई ऐसे प्रॉब्लम सिस्टमिक प्रॉब्लम होती है, ये तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम की प्रॉब्लम हुई, लेकिन सिस्टमिक प्रॉब्लम मतलब कि हमारे शरीर के जो विभिन्न प्रणाली हैं, हाँ, उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है।
जी, जी। जी। जी।
मान लो एनीमिया, एनीमिया अर्थात खून की कमी।
हाँ जी। कमी।
अगर हमारे शरीर में खून की कमी है तो या तो कम हो सकता है या तो ज़्यादा हो सकता है।
जी, जी।
तो ये भी एक इंडिकेशन है। और आपको ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है तो एनीमिया बढ़ जाएगा, और एनीमिया बढ़ जाएगा तो दूसरे इन्फेक्शंस भी बढ़ जाएंगे, आपकी इम्यूनिटी सिस्टम भी कम हो जाएगी, तो दूसरे प्रॉब्लम्स भी बढ़ सकते हैं।
जी। जी, जी। बढ़ जाएगी।
तो एनीमिया के कारण हो सकता है। अगर आपको ब्लड प्रेशर ज़्यादा है तो ब्लड प्रेशर अगर किसी को ज़्यादा है तो जिसको हाइपरटेंशन कहते हैं, तो हाइपरटेंसिव टेंसिव पेशेंट्स में भी कभी-कभी इरेगुलर ब्लीडिंग हो सकती है।
हम्म, हम्म।
तो सिस्टमिक प्रॉब्लम, जिसको हम सिस्टमिक प्रॉब्लम कहते हैं कि दूसरे शरीर के दूसरे प्रणाली के वजह से भी ये हार्मोन भी डिस्टर्ब हो जाता है।
जी, जी।
जैसे थायराइड, जैसे थायराइड एक बहुत बड़ा कारण है।
जी। थायराइड बहुत बड़ा कारण है।
थायराइड थायराइड ग्लैंड होती है, उसका भी रोल होता है।
जी। जी। ये थायराइड ग्लैंड क्या होता है, थोड़ा बताएंगे हमारे दर्शकों को?
थायराइड ग्लैंड एक एंडोक्राइन ग्लैंड होती है, जिससे कि थायरॉक्सिन जो वो जो कि कंट्रोल करती है,
जी। जी, जी।
मेंसेस के लिए भी उसका रोल है और शरीर में दूसरे दूसरे भी उसके रोल्स होते हैं।
जी, जी। रोल होता है। जी।
तो अगर ये डिस्टर्ब होता है तो चूँकि थायरॉक्सिन जो हार्मोन होता है उससे रिलीज होता है, तो उसमें डिस्टरबेंस है।
हम्म, हम्म। जी। जी, जी।
अगर कम है, मान लीजिए उसमें कम आता है, तो कम होने से भी मेंसेस जो है बंद हो सकता है, कम हो सकता है उससे।
जी। जी। बंद हो सकता है। जी।
और अगर ज़्यादा है, जिसको कि हाइपर थायराइडिज्म कहते हैं, तो उसमें भी ये डिस्टरबेंस हो सकता है, उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है।
जी। जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, तो आपने बताया कि बीमारियों के कारण हमारे मेंसेस प्रॉब्लम, दूसरी बीमारियों के कारण हमारे मेंसेस प्रॉब्लम बढ़ सकते हैं।
हम्म।
आ, जैसे मेंसेस की अगर हम बात करें, कभी कम कभी ज़्यादा, तो क्या इसके द्वारा भविष्य में और दूसरी बीमारी हमारे अंदर आ सकती है?
नहीं, ये जैसे कि हमने बताया कि ये इंडिकेशन है कि हाँ,
जी, जैसे कैंसर जैसी बीमारियां, जैसे आपने बताया कि आ,
ये तो एक साइन है कि आपको ब्लीडिंग हो रही है, मतलब कुछ की गड़बड़ी अंदर है, लेकिन उसके कारण सिर्फ एनीमिया बढ़ेगा, हाँ, और दूसरी प्रॉब्लम्स थोड़ी बढ़ जाती हैं, इन्फेक्शन बढ़ जाता है, जैसे हमने बताया कि ब्लीडिंग के कारण।
हम्म, जी। जी, जी। जैसे ऑपरेशन करा के आपने कहा निकालना पड़ता है, तो अगर उसको नहीं निकाला तो क्या कैंसर जैसी बीमारियां हो सकती हैं?
हाँ, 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 नहीं निकाला बिल्कुल। तो ये तो पहले पता लगाना पड़ेगा ना कि ब्लीडिंग किस कारण से हो रही है।
जी।
और अगर बिना कारण के निकाल देंगे, ऐसे हार्मोनल ट्रीटमेंट भी आता, कोई ज़रूरी नहीं है कि ऐसे आज बच्चेदानी निकाली ही जाए।
जी, जी।
हिस्टेक्टोमी आजकल तो हम मेडिकल साइंस में ये कहते हैं कि जहाँ तक हो सके कि यूट्रस ना निकालना पड़े।
जी। जी, जी।
जब तक 40-45 साल की एज हो तब तक हम नहीं उसको निकालते हैं।
जी। आ, डॉक्टर आ, जी, जैसे आपने बताया कि क्या-क्या समस्याएं इससे हो सकती हैं और स्ट्रेस भी इसका एक कारण है, तो मेडिटेशन का इसमें कोई रोल है विशेष, इसको थोड़ा कम करने के लिए?
मेडिटेशन का बहुत ज़्यादा रोल है। जैसे कि एक कारण बतलाया कि हमारा जो हाइपोथैलेमस डिस्टर्ब होता है तो उसके कारण मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, हार्मोन डिस्टर्ब हो जाते हैं।
जी। जी। जी, जी।
तो मेडिटेशन से हाइपोथैलेमस या इमोशनल हम कंट्रोल कर सकते हैं, उससे पूरी एक्सिस को ठीक कर सकते हैं, जिससे कि हमारी साइकिल भी अगर फंक्शनल ऐसा कॉज है, कोई आपको ट्यूमर नहीं है, गठान नहीं है, तो वो ठीक हो सकता है।
जी, अपने मन को खुश रखना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़्यादा ज़रूरी।
आपने बहुत अच्छी बात बताई पुष्पा पांडे जी, मेंसेस कैसे होते हैं, किस उम्र में होते हैं और उसकी क्या समस्याएं हो सकती हैं और कैसे समस्याओं से बाहर निकला जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस स्वास्थ्य परिचर्चा में आपका आने से और इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए। नमस्कार।
नमस्कार।
बहुत अच्छी जानकारी आज आपको मिली इस प्रोग्राम के द्वारा कि Menses Problem क्या हो सकते हैं, विशेष लड़कियों को, महिलाओं को क्या-क्या ध्यान देना चाहिए और जो भी समस्याएं हों उसको नज़रअंदाज ना करके डॉक्टर के पास भी ज़रूर जाएं और अपना चेकअप कराएं, टेस्ट कराएं। और विशेष बात ये है कि आप खुश रहें, खुश रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे और अपना ध्यान रखेंगे तो आप औरों का ध्यान बहुत अच्छे से रख पाएंगे। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। ओम शांति। नमस्कार।
नमस्कार।